हेलो दोस्तों, बात करते हैं सुजलॉन एनर्जी लिमिटेड की। पांच रुपए पैंसठ पैसे का स्टॉक है हमारा। लास्ट वीक काफी मोमेंटम में स्टॉक देखने को मिला था। स्टॉक में एक अच्छी रैली आई थी, बट उसके बाद लगातार दो दिनों की गिरावट हुई है। यहाँ पर गिरावट का जो रीजन रहा था वो मोस्टली हमारा बाजार ही रहा था, क्योंकि बाजार का एक बड़ा इन्फ्लुएंस इस समय पर स्टॉक्स पर है। जो स्टॉक्स इस समय पर ट्रेंडिंग नहीं है उन स्टॉक्स में मोस्टली बाजार का ही इन्फ्लुएंस देखने को मिला है। और आपको इस बात से इनकार नहीं होना चाहिए कि बाजार में तीन चार सेक्टर्स को अगर छोड़ दिया जाए तो most of the sectors are sideline, ठीक है, कि बहुत सारे स्टॉक सेक्टर्स को साइडलाइन कर दिया गया है, चाहे वो एनर्जी रहा हो हमारा, चाहे वो बैंकिंग रहा हो, चाहे वो रियल्टी हो, इंफ्रा हो, एनर्जी हो, सभी में लगभग साइडलाइन कर दिया गया है। इस समय पर तीन से चार सेक्टर्स हैं जो इस समय पर बहुत ट्रेंडिंग में है। तीन से चार सेक्टर कौन कौन से हैं? मेटल हो गया हमारा एक अच्छा चल रहा है, फार्मा हो गया, स्पेशलिटी केमिकल हो गया, I T हो गया, ये कुछ एक सेक्टर हैं जो अच्छे चलते हुए देखने को मिले हैं। बाकी के सेक्टर से कुछ एक स्टॉक जब रिजल्ट वगैरह का सीजन चल रहा है, रिजल्ट अच्छे आ गए तो तेजी हो जाती है, वरना गिरावट में देखने को मिलते हैं। तो ओवरऑल सुजलॉन में इस हफ्ते की क्या रैली रहने वाली है, क्या स्टॉक हमारा रैली को रिकवर करेगा, रिकवरी को कंटिन्यू करेगा, ये डाउन साइड की रैली को यहाँ पर कंटिन्यू करने की उम्मीद आपको करनी चाहिए। क्या होने वाला है आने वाले वीक में, सत्रह तारीख से बाईस तारीख का क्या होने वाला है, कैसा रहेगा हमारा हफ्ता, बुलिश रहेगा, बेरिश रहेगा, न्यूट्रल जोन में जाएगा, बात करेंगे इस बारे में। चलिए शुरू करते हैं। पर उससे पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दो and hit that bell icon ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके। चलिए स्टार्ट करते हैं। बात करें सुजलॉन के एक हफ्ते, मतलब एक दिन के चार्ट की फ्राइडे के, तो कोई बहुत अच्छा चार्ट देखने को नहीं मिलता है, बट एक चीज बहुत अच्छी रही थी कि वॉल्यूम दोबारा से लौट आया है स्टॉक में। पैंतीस मिलियन का वॉल्यूम यहाँ पर ट्रेड होता हुआ देखने को मिला था, जो कि काफी बेहतरीन वॉल्यूम है पूरा स्टॉक ऑफ this size, ठीक है। पांच रुपए पैंसठ पैसे का स्टॉक है, पैंतीस मिलियन का वॉल्यूम यहाँ पर ट्रेड हुआ है, एक अच्छा वॉल्यूम है। डिस्ट्रेस स्टॉक है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि लगातार सुजलॉन ने लोगों को निराश किया है, इन्वेस्टर्स को निराश किया है। जो लोग लॉन्ग टर्म से रुके हुए हैं उनका तो बहुत अच्छा है, बट जिन लोगों ने सात रुपए, साढ़े सात रुपए, आठ रुपए के आसपास बाइंग की है उनको काफी निराश होना पड़ा है इस स्टॉक से और उन लोगों ने काफी लॉस झेला है। ऐसे में भी इस समय पर अगर आप देखो तो पैंतीस मिलियन का वॉल्यूम आना एक बहुत बेहतरीन चीज होती है, ठीक है। तो अब बात करते हैं हम बाजार की, क्योंकि जैसा मैंने बोला कि बाजार का इन्फ्लुएंस ज्यादा है, बाजार में अभी बाजार का इन्फ्लुएंस है उन स्टॉक्स के ऊपर जो डिस्ट्रेस रहे हैं, और क्योंकि जो सुजलॉन है वहां पर क्वार्टर फोर के नंबर्स को लेके अभी कोई चर्चा नहीं है बाजार में और ना ही कोई ऐसी आने की उम्मीद है, और तो इसीलिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो सिर्फ मोस्टली जो है बाजार का इन्फ्लुएंस ज्यादा रहने वाला है। तो बाजार में कुछ एक बड़ी खबरें हैं हमारे सामने। कोविड नाइनटीन केसेस की अगर हम बात करें यहाँ पर तो कोविड नाइनटीन लगातार तेजी से बढ़ा है, म्यूकरमाइकोसिस के केसेस लगातार तेजी से बढ़ रहे बढ़ते हुए देखने को मिले हैं। हालांकि जो मेट्रो सिटीज के नंबर्स है वो कहीं ना कहीं कम हुए हैं और जो नंबर्स हैं हमारे गांवों की तरफ से वो नंबर ज्यादा हुए हैं। रिपोर्टेड केसेस में नंबर्स तेजी देखने को मिली है। रिपोर्टेड केसेस को अगर आप देखोगे तो एक चीज आपको यहाँ पे ये भी नोट करनी पड़ेगी कि शहरों में जो नंबर्स नोट किए जाते हैं बट गांवों की तरफ नंबर्स नोट नहीं किए जा रहे हैं, और यही समस्या आपको मोस्ट ऑफ the states में देखने को मिलेगी इस समय पर। राजस्थान हो गया, यू पी हो गया, बिहार हो गया, यहाँ पर गांवों में नंबर्स बहुत तेज है, बहुत हाई है। अगर आपके हॉस्पिटल्स वगैरह में जान पहचान है तो आप जान सकते हो वहां पर क्या स्थिति चल रही है। बट अगर टीवी देखोगे तो इन इन स्टेट्स में बहुत कम नंबर देखने को मिलते हैं, जबकि पॉपुलेशन इतनी ज्यादा है उसके बावजूद भी। तो कहीं ना कहीं रिपोर्टेड केसेस में कमी देखने को मिली, नंबर्स थोड़े से थोड़े से कम आए हैं मतलब, पर उसके बावजूद भी अनरिपोर्टेड केसेस काफी तेजी से बढ़े हैं, जैसा डॉक्टर्स को लग भी रहा था। तो नंबर ऑफ केसेस भले ही बढ़े हों, बट इस हफ्ते में अच्छी खबरें भी आई हैं। अच्छी खबरों में सबसे पहली खबर हमारे सामने ये है जो पंद्रह मई यानी कल आई है कि स्पुतनिक वैक्सीन का बड़ा लॉट हमारा मिड जून तक आ सकता है। देखो नंबर्स तो बढ़ेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं, क्योंकि रैली खत्म हो चुकी है, कुंभ मेला खत्म हो चुका है, इन्फेक्शन फैल चुका है ऑलरेडी यहाँ पर। और भी जो बहुत बड़े बड़े इवेंट किए गए थे सरकार की तरफ से हो, सरकारी हो गैर सरकारी हो, और जैसे हमने अवॉइड किया, मार्च में अवॉइड किया, मास्क वगैरह पहना, पब्लिक के तौर पर हम भी फेल हुए हैं, तो कहीं ना कहीं उसकी वजह से इन्फेक्शन तो फैल चुका है अब तक, तो वो नंबर तो सामने आएंगे ही आएंगे। बट अब क्या किया जा सकता है, अब जो लोगों को इन्फेक्शन हो रहा है उनको बचाया जा सकता है through vaccine, through oxygen and ventilator, doctors, hospitals के थ्रू हम उन्हें बचा सकते हैं। तो वो उस फ्रंट पर अच्छी खबरें हैं। तो स्पुतनिक वैक्सीन का बड़ा लॉट हमारा मिड जून तक बड़े बड़े सिटीज में, लगभग सिटीज में अवेलेबल हो जाएगा, हजार रुपए पर शॉट के हिसाब से। दूसरी बड़ी खबर दिल्ली और मुंबई से है, क्योंकि ये मेट्रो सिटीज है और इनके नंबर्स मैटर करते हैं, तो यहाँ पर नंबर्स लगातार कम होते हुए देखने को मिले हैं, तो वो एक अच्छी खबर है हमारे सामने। बाकी दूसरी तीसरी अच्छी खबर हमारे सामने ये है कि दिल्ली में अपने दो ऑक्सीजन प्लांट और स्थापित किए गए हैं, दो और ऑक्सीजन प्लांट लगाए गए हैं। तो ऑक्सीजन की जो डिमांड वहां पर तेजी से बढ़ रही थी उस पर कम से कम कंट्रोल किया जा सकता है, उसकी डिमांड को पूरा किया जा सकता है, तो वो एक अच्छी खबर है। चौथी अच्छी खबर की बात करें हम तो कल के दिन में डी आर डी ओ ने भी एक बड़ी अनाउंसमेंट की है कि पाँच सौ से ज्यादा ऑक्सीजन प्लांट नेशन वाइड लगाए जाएंगे, क्योंकि ऑक्सीजन की डिमांड कभी भी दोबारा बढ़ सकती है। थर्ड वेव भी आने की उम्मीद है हमें यहाँ पर, जिस तरह से डॉक्टर्स बात कर रहे हैं, तो थर्ड वेव भी आएगी तो वहां पर ऑक्सीजन की डिमांड ज्यादा बढ़ने के चांसेस है। बाकी म्यूकोरमाइकोसिस तेजी से बढ़ रहा है, तो इस बीमारी में ऑक्सीजन की डिमांड काफी ज्यादा होने वाली है, तो इसीलिए यहाँ पर डी आर डी ओ की तरफ से बड़ी अनाउंसमेंट है। तीन चार अच्छी खबरें हैं बाजार से रिलेटेड, तो बाजार में इस समय पर पॉजिटिविटी की उम्मीद आप यहाँ पर कर सकते हो कि बाजार इस हफ्ते में एटलीस्ट हमारा पॉजिटिव रह सकता है, तो वो एक अच्छी खबर है। बाकी सुजलॉन का अगर आप चार्ट पैटर्न देखोगे, क्योंकि शॉर्ट टर्म में चार्ट पैटर्न काफी मैटर करता है, तो चार्ट पैटर्न की अगर हम बात करें यहाँ पर तो कहीं ना कहीं सुजलॉन में मैकडी हमारा स्ट्रांगली बुलिश जोन में है, चार्ट पैटर्न पॉजिटिव है हमारा, हिस्टोग्राम हमारा अपर साइड बन रहा है। आर एस आई की बात करें तो आर एस आई हमारा उनसठ का आर एस आई यानी काफी स्ट्रॉन्ग मोमेंटम है, इन्वेस्टर्स का इंटरेस्ट स्टॉक में, बाइंग इसीलिए आ रही है ना, देखो वॉल्यूम अच्छा आ रहा है, इसका मतलब है कि यहाँ पर इन्वेस्टर्स का इंटरेस्ट काफी ज्यादा है। आर एस आई मैकडी हो गया, बोलिंजर बैंड के अंदर की ग्रोथ है हमारी यहाँ पर, तो एक कंट्रोल्ड ग्रोथ है, chart pattern buying chart pattern बन रहा है, एक बुलिश चार्ट पैटर्न है हमारा यहाँ पर। शॉर्ट टर्म में एक अच्छी रैली की उम्मीद है, क्योंकि सुजलॉन में कोई खबर नहीं है, इसलिए बाजार की खबरों को लेकर के और बाजार का पुश लेकर के स्टॉक हमारा अपर साइड की ओर जा सकता है। तो पांच रुपए चौंतीस पैसे, पांच रुपए पैंतीस पैसे का आपको यहाँ पर सपोर्ट लेना है स्टॉक में। अपर साइड पर छह रुपए इकतालीस पैसे का नंबर, छह रुपए चालीस पैसे का पहला रेजिस्टेंस जोन है। मुझे लगता है कि बाजार सपोर्ट करेगा तो हमारा स्टॉक छह चालीस के ऊपर ट्रेड करता हुआ देखने को मिल सकता है इस हफ्ते में।
क्लोजिंग छह चालीस के ऊपर की आ सकती है। बाकी अगर हम बाजार से संबंधित खबरों की बात करें तो अच्छी खबरें हैं। डी आई आई के नंबर्स भी काफी अच्छे रहे हैं फ्राइडे को। डी आई आई दोबारा से खरीदारी पर उतर आए हैं और अगर खरीदारी इस हफ्ते में बरकरार रहती, जारी रहती है तो डी आई आई के फ्रंट्स का जो असर है, डी आई आई के पैसों का जो असर है वो मार्केट को न्यूट्रल जोन में लेके जाएगा और सुजलॉन का जो चार्ट पैटर्न है सुजलॉन को ऊपर की तरफ पुश करेगा। तो कहीं ना कहीं खबरें अच्छी हैं हमारे सामने। हालांकि F I I F P I अभी भी बिकवाली में इंडल्ज हैं। प्रॉब्लम यही है कि इंडिया की जो सोशल इकोनॉमिक और हेल्थ केयर सेक्टर से जुड़ी खबरें हैं वो अच्छी नहीं है और ग्लोबल खबरें जो है इसराइल और गाजा का जो बीच में अटैक वगैरह चल रहा है फलस्तीन का, वो थोड़ी सी अच्छी खबरें नहीं है। तो उस फ्रंट पर थोड़ी सी सिचुएशन खराब हो सकती है क्योंकि F I I F P I पैसा निकाल रहे हैं। ओवरऑल अगर हम बात करें कंक्लूजन के तौर पर तो सुजलॉन इस समय पर बुलिश टू न्यूट्रल जोन में बने रहने की उम्मीद रहेगी हमें इस हफ्ते में। छह चालीस का हमारा पहला टारगेट है जो मुझे लगता है अचीव हो सकता है इस हफ्ते में। डाउन साइड पांच पांच रुपए पैंतीस पैसे का हमारा एक सपोर्ट रहने वाला है, वो सपोर्ट इंपॉर्टेंट है। लॉन्ग टर्म के लिए ही एंट्री लेनी है, अगर एंट्री लो तो खरीदारी की सलाह मेरी रहेगी, बट सिर्फ लॉन्ग टर्म के लिए five percent of total capital और पांच परसेंट में इसे भी बाय ऑन डिप्स की स्ट्रैटेजी के साथ ही खरीदारी करनी है। बाकी खरीदारी ना करो तो बेहतर है, रिस्की मार्केट इस समय पर हमारा, तो अवॉइड करो स्टॉक को। स्टॉक में शॉर्ट टर्म के लिए अवॉइड करना ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। बाकी वीडियो यहीं खत्म करते हैं। लास्ट कॉल आपका होना चाहिए, बाय करना है, सेल करना है, होल्ड करना है, क्या है आपकी स्ट्रैटेजी प्लीज कमेंट करके शेयर करना। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब किए बिना मत जाना। Thank you for watching and please comment below अगर कुछ पूछना हो तो। Thank you.